कोट्यार ने विशेश रुप से बहुत ही कमेंडेबल वार किया हो यूथ फाउंडेशन जैसे जो और्गनाइजेशन है इन्होंने बहुत काम किया है यहाँ पर लोग बिल्कुल सिंपल और सजन है बगैर पैसी की काम कितनी मेहनत से और कितनी उससे काम कर रहे है कि विलक्षन यह प्रयोग किया है और यूथ को एक करके उनको इस्पायर करने किया है पहाड की लोग एक तो बहुत मेहनत ही होते हैं दूसरा बहुत कठिन प्रिस्थितियों में काम करने वाले होते है यहाँ पर लोग बिल्कुल सिंपल और सजन है यहाँ पर आज तक सभी लोग एक ताक से रहते हैं और इनका जीवन बिल्कुल सादा है यहाँ के लोग बहुत कर्मण होता है बहुत मेनती होता है और हमने बहुत संगर्शों के बाद इसको पाया है और जो हमारा बेसिक डियेने है उत्राखन का ये संगर्शों वाला डियेने है 9 नॉम्बर 2000 को त्रकंड का जनम हुआ अब आज उत्राखन अभी कुछ दुबक्त बाद 18 साल का हो जाएगा 18 उमर हो जाएगी लेकिन आज भी युवाओं को देखे तो अंदर बदर बडगरे रोजगार की मार खा रहे हैं और इसलिए 2013 में यूथ फाउंडेशन का जनम हुआ तो सर आपके क्या विचार है यूथ फाउंडेशन को लेगे सर्थ बहुत सारे युवाओं को सेना की भरती के लिए यहां पर कैम्प लगाए उनको तयार किया कर्णल कुठ्यार ने विशिस रुप से बहुत की कमेंडेबल वर्क यहां पर किया है उन्होंने यहां के जितने भी यूथ हैं जो कि भटाक रहते उनको उन्होंने एक दिशा दि जमीन पर और जो दिखरा है वो यूथ फॉपॉडेशन के मंगे तो रहते ह gray काम्प यहां कितने मेहनत से और कितने उससे तमकरनosis जहां तक मेरी नज़ पहुच रही है यह उत्राखंण में बहुत अच्छा काम कर रही है और इसके बहुत होने से हमारी एक्सप् el sazer नियां बोलने के लिए बचाने हैं उसले लगता है यूद्व फांडेशन एक दिन आइक है सर अगर हमने महिलाओं की बात कर दो उत्रकंद महलाओं की अगर हम पहले अपने बुजरुकों की बात करते हैं एक सोच हो दी थी कि उत्रखण की बेटी बेटी कर लिए है शादी कर देते हैं घर से बाहर नहीं जाने देते हैं लेगल करनल आजय को ट्याला टीम यूथ फांडेशन एक इनिशेटिव लिया है कि नहीं हम लो करते हैं उसी के पास एक कैम्प लगाता महला होता उसमें देखा कि दो-दो बच्चे एक महला के वो कैम्प में थी ट्रेनिंग ले थी तो बड़ा आश्चरिवा कि इस तरह है और एक नहीं सोच भिक्षित किया है कि कंडल कोठ्याल और उनकी जो साथे उन्होंने हाँ बिलकुल सोच बदले की क्योंकि अगर सोच बदलने के लिए कोई लीडर्शिप आई है जैसे कंडल कोठ्याल है सोच बदली और वो दिखा रहे हैं उसको केवल भाशहर नहीं दे रहे हैं वो दिखा रहे है बच्चेव को लाके और उनको फिजिकल ट्रेनिंग करके और उनको भरती करवाकब उन्होंने यहां पे हमारे युनिवस्टी के फंक्चन में वो तो यह ट्रेनिंग केवल इसलिए नहीं हो रही है कि रोजगार में सेटल हो जाए यह ट्रेनिंग उनकी एक परसनालीटी को डेवलब करने के लिए हो रही है करनल अजय कोठियाल का जो मैलाओं को समाज के बीच लाने का इनिशेटिव है यह अपने आप में विशेष प्रयास है निश्चीतर रूपसे मैं समाजता हूं कि वाथ फोकस्ड है और वो यह के चाहिश काngulo है यू rape है चाहिए उनको एकर जशा देनी का काम तो करी रहे रहें और फोकस्जकंसे लेकिन उनको एक तरह से प्रफेश्नली चैनलाइज कर रहा है यह बगुल अलग बात है और करनल तो मैं जानता हूं कि वो उनके जो आयाम है काफी दूर दसिता वाले हैं उन्होंने उत्तराखंड में विशेश रूप से जो महिलाओं के लिए काम किया है वो आज से पहले कभी कुछ हुआ नहीं है और अधर हम जानना चाहिए से राइस करने लिए जो कोटने इस नॉट मैर हैं तो पूरा उनका जीवन सभी लोगों के लिए समर्पित रहेगा कुछ जो पारिवारिक जिमेदारियां उनसे थोड़ा सा जिमेदारियां थोड़ा सा कम हो जाते हैं तो जो पारिवार एक जिमेदारियों को बहन करना था उन्होंने अपने परिवार को इस तरह से तो आप करनल अजय कोठेल टीम यूद्फ फंडेशन वारे में क्या कहना चाहते हैं हमारी जन्ता से मैं कर रहा हूं कि करनल कोठेल जैसे बस चंद कुछ और लोग चाहिए और निशी तरूर से हमारी देश जो हम कलपना करते हैं कि किस तरह का प्रीश होना चाहिए किस तरह का किस तरह का प्रीश जो अपने कमफर्ट जोन को छोड़ के समाज के लिए कुछ करते हैं वो मेरे लिए हैट्स आफ्टू देंप और मेरे लिए बहुत प्रेणा श्रोथ होते हैं कि मुझे लगता है वो अपना समय अपना धन अपना तनमन से इस कारे में लगे में उनके लिए बहुत बहुत शुपका है कैसा कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम में शाकुंतला के लिए कि अना घ्रातम पुर्ष्वम के जले मलूनम करू हुए यह ऐसा फूल है जिसको अभी अभी अभी लोगों ने मर्शन नहीं किया है और एसा संग्ठन ये बना रहे तो हमारा प्रग्ण अपने आपने पुरे प्रदेश में शिर्मावर बन सकता है ऐसे व्यक्तितों को हम नमन करते हुए उनके साथ हमेशा जूनने की खोशिट करेंगे उन्होंने जो प्रेनाएं दी हैं हम भी उनके साथ लगातार काम करते रहेंगे सो दोस्तों ये थी एक छोटी सी मुलाकात हेमवती नंदन बोगणा केंदरी विश्य विध्याले के वीसी और प्रोफिसर के साथ कुछ सवाल मैंने इंसे पूछे करनल अजय कोटियाल और टीम यूथ फांडेशन इस रिलेटेड और इनके जवाब आप सभी ने सुने कराल आप क्या कुछ सोचते हैं यूथ फॉंडिशनर करने अजय कोटियाल जी के बारे में आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और अभी मुझे दीचे इजादत बहुत जल्द हाजिर होंगा आप लोगों के साथ एक नई वीडियो के साथ थैंक्यू